तो दोस्तो आप लोग जो वीडियो का टाइटल देखा है अभी बिलकुल भी फेक नहीं है और कोई क्लिक वेड वीडियो नहीं है जी हां आप लोग देख सकते हैं कि और किस वजए से यह 442 रुपए के दो केले हैं और क्या इसका जो पीछे का पूरा मामला है वो क्या है आपको इस वीडियो में पूरा क्लियर हो जाएगा और कोई क्लिक वेड वीडियो नहीं है कोई फेक निउस नहीं है कि 442 रुपए के केले कुछ भी टाइटल लगा के चंडीगड के होटल में मैं आपको बता दूँ कि जैड बल्यू मेरियेट होटल नाम का एक खुबसूरत होटल है जो कि 5 इस्टार होटल है जहां पर कि आप लोग यह देख सकते हैं कि यह एक्टर है इनका नाम है राहुल बोस कई सारी आपने फिल्मों में इनको देखा हो और अभी फिलाल इनकी कोई सूटिंग चल रही है चंडीगड में जिसके कार्ण यह रुके हुए थे अपने उसी होटल में जो मैंने आपको नाम बताया है जैड विल्यू मेरियेट होटल चंडीगड में जिसमें यह ठहरे हुए थे और यह पूरा वाक्या इन्हीं के ऊप आप लोग पहली यह वीडियो देखिये आपने की 442 रुपए की दो केले राहुल बोस जो केस होटल में ठहरे हुए थे और उन्होंने जिम परकाउट के बाद में दो केले ओर्डर किये इसी होटल से और दो केले तो नहीं मिले लेकिन साथ में उसका जो बिल मिला वो था 442 रुपए बहती चौकाने वाला और उन्होंने खुद कैप्षन में लिखाए अपना जो ट्वीट करके उन्होंने इस बात की जानकारी दी उन्होंने कैप्षन में लिखाい कि क्या आपने कभी देखाए कभी कभी जो फल होते हमारी सेथकं के लिए हानिकारक भी थाइब हो जाते हैं आप लोग भी अपनी जो राय है वो हमें जरूर बताईएगा इस साधारण से दो केलों का मूल ले अगर 442 रुपए हो जाता है तो कहीं न कहीं सोचने वाली बात है चाहे कितना भी वड़ा फाइव इस्टार होटल क्यों न हो अगर दो केले के अगर 442 रुपए चुकाने पड़ रहे हैं तो कहीं न कहीं सोचने वाली बात है आप लोग भी इस पर हमें प्रतक्रिया दीजिए अपनी कमेंट वॉक्स में कमेंट करके बताईए कि क्या इस बारे में आप लोग कहना चाहेंगे और गाइस इन्हों ने जो ट्वीट किया था उस प बनाना से एक औरडर करते तो सायद आपको एक आईफॉन के बराबर कीमत चुकानी पड़ती तो आप लोग जो है अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए क्या कहना चाहेंगे आप लोग इस टॉपिक के ऊपर और यह जो वाक्या हुआ राहुल बोस के साथ मे बिल्कुन लिए मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद